जय हिंद। Abhyas online class के नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हाई कोर्ट ने छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती 14,580 पदों पर जो होने वाली थी भर्ती, 14,580 पदों के लिए जो स्थानीय भर्ती केस था उसमें हाई कोर्ट ने जो है नया निर्णय लेते हुए अपने पुराने निर्णय को बदल दिया है। तो ये बहुत ही बड़ी खबर है दोस्तों आप सभी के लिए, क्योंकि इसमें स्थानीय भर्ती का जो लगातार केस चल रहा है दोस्तों उसमें हियरिंग टाइम था, ठीक है, अंतिम सुनवाई अंतिम सुनवाई करके दोस्तों यह लगभग सोलहवां नंबर का था जो 22 तारीख को आ, सुनवाई होने वाली थी, ठीक है, 22 जुलाई को। तो इस 22 डेट के जो जुलाई है उस डेट को कैंसिल करके दोस्तों 9 जुलाई को हियरिंग टाइम नया दे दिया गया है। इस दिन को जो है अंतिम सुनवाई की जाएगी स्थानीय भर्ती केस को लेकर के, क्या स्थानीय भर्ती केस होना चाहिए, क्या स्थानीय भर्ती केस नहीं होना चाहिए, ये पता चल जाएगा दोस्तों, हमें कल पता चल जाएगा, क्योंकि कल है 9 जुलाई 2021 और कल जो है फिर से हाई कोर्ट का नया केस जो है इसकी अंतिम सुनवाई हमको सुनने के लिए मिल सकता है, क्योंकि अभी हाल ही में नया केस जो है दोस्तों, नया सुनवाई हमको सुनने आया, जिसमें से हमको पता चला है कि 60 दिनों के भीतर जो है नियुक्ति मिलने वाली है 14,580 पदों पर बचे हुए जो कैंडिडेट हैं उनको। तो दोस्तों लब लगातार फिर से जो है अब फिर से नया जो न्यूज़ हमारे सामने आएगी वो है 9 तारीख का जो है 9 जुलाई 2021 के इस नए डेट में। तो क्या रिजल्ट मिलता है तो इंतज़ार करना पड़ेगा, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा कल तक के लिए। तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ और इसके रिजल्ट के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।